हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्री पुरुषोत्तम मास महात्म्य कथा 19वां अध्याय। श्री सूत जी बोले, हे तपस्वियों, इस प्रकार कहते हुए श्री नारायण को मुनिश्रेष्ठ नारद मुनि ने मधुर वचनों से प्रसन्न करके कहा, हे ब्राह्मण, हे तपोनिधि, सुदेव ब्राह्मण से प्रसन्न भगवान विष्णु ने क्या उत्तर दिया? सो हे तपोनिधि, मुझसे कहिए। श्री नारायण बोले, इस प्रकार महात्मा सुदेव ब्राह्मण ने विष्णु भगवान से कहा। भक्तवत्सल विष्णु भगवान ने वचनों द्वारा सुदेव ब्राह्मण को प्रसन्न करके कहा। हरि भगवान बोले, हे द्विजराज, जो तुमने किया है उसको दूसरा कोई नहीं करेगा। जिसके करने से हम प्रसन्न हुए उसको आप नहीं जानते हैं। यह हमारा प्रिय पुरुषोत्तम मास गया है। स्त्री के सहित शोक में मग्न तुमने उस पुरुषोत्तम मास की सेवा की है। हे तपोनिधे, इस पुरुषोत्तम मास में जो एक भी उपवास करता है, हे द्विजोत्तम, वह मनुष्य अनंत पापों को भस्म करके विमान से वैकुंठ लोक को जाता है। सो तुमको एक महीना बिना भोजन किए बीत गया और असमय में मेघ के आने से प्रतिदिन प्रातः, मध्याह्न और साय तीनों काल में स्नान भी अनायास ही हो गया। हे तपोधन, तुमको एक महीना तक मेघ के जल से स्नान मिला और उतने ही अखंडित उपवास भी हो गए। शोक रूपी समुद्र में मग्न होने के कारण ज्ञान से, शक्ति से हीन तुमको अज्ञानी से ही पुरुषोत्तम का सेवन हो गया। तुम्हारे इस साधन का तोल भला कौन कर सकता है? तराजू के एक तरफ पलड़े में वेद में कहे हुए जितने साधन हैं उन सबको रखकर और दूसरी तरफ पुरुषोत्तम को रखकर देवताओं के सामने जब ब्रह्मा जी ने तोलन किया तो सब हल्के हो गए, पुरुषोत्तम भारी हो गया। इसीलिए भूमि के रहने वाले लोगों से पुरुषोत्तम का पूजन किया जाता है। हे तपोधन, यद्यपि पुरुषोत्तम मास सर्वत्र है, फिर भी इस पृथ्वी लोक में पूजन करने से फल देने वाला कहा गया है। इससे हे वत्स, इस समय आप सब तरह से धन्य हैं, क्योंकि आपने इस पुरुषोत्तम मास में उग्र और परम दारुण तप को किया है। मनुष्य शरीर को प्राप्त कर भी जो लोग पुरुषोत्तम मास में स्नान दान आदि से रहित रहते हैं, वे लोग जन्म जन्मांतर में दरिद्र होते हैं। इसीलिए जो सब तरह से हमारे प्रिय पुरुषोत्तम मास का सेवन करता है, वह मनुष्य हमारा प्रिय, धन्य और भाग्यवान होता है। श्री नारायण बोले, हे मुने, जगदीश्वर श्री हरि इस प्रकार कहकर गरुड़ जी पर सवार होकर शुद्ध वैकुंठ भवन को शीघ्र ही चले गए। सपत्नीक सुदेव शर्मा ब्राह्मण पुरुषोत्तम मास के सेवन से मृत्यु से उठे हुए शुकदेव पुत्र को देखकर अत्यंत दिन रात प्रसन्न रहने लगे। मुझसे अज्ञानवश पुरुषोत्तम मास का सेवन हुआ है और वह पुरुषोत्तम मास का सेवन फलीभूत हुआ है, जिसके सेवन करने से मृत पुत्र भी उठ खड़ा हुआ। आश्चर्य है, ऐसा मास कहीं नहीं देखा।
इस तरह आश्चर्य करता हुआ उस पुरुषोत्तम मास का अच्छी तरह से पूजन करने लगा। वह सपत्नीक ब्राह्मण श्रेष्ठ इस पुत्र से प्रसन्न हुआ और सुखदेव पुत्र ने भी अपने उत्तम कार्यों से सुदेव शर्मा अपने पिता को प्रसन्न किया। सुदेव शर्मा ने पुरुषोत्तम मास की प्रशंसा की और आदर के साथ श्री विष्णु भगवान की पूजा की और कर्म मार्ग से होने वाले फलों में इच्छा का त्याग कर एक भक्ति मार्ग में ही प्रेम रखा। श्रेष्ठ पुरुषोत्तम मास को समस्त दुखों का नाश करने वाला जानकर उस मास के आने पर अपनी स्त्री के साथ जप, हवन आदि से श्री हरि भगवान का सेवन करने लगा। वह श्रेष्ठ ब्राह्मण अपनी पत्नी के साथ निरंतर एक हजार वर्ष तक संसार के समस्त विषयों का उपभोग कर विष्णु भगवान के उत्तम लोक को प्राप्त हुआ, जो योगियों को भी दुष्प्राप्य है और फिर यज्ञ करने वालों को कहाँ से प्राप्त हो सकता है, जहाँ जाकर विष्णु भगवान के सन्निकट वास करते हुए शोक के भागी नहीं होते। वहां पर होने वाले सुखों को भोग कर गौतमी और सुदेव शर्मा दोनों स्त्री पुरुष इस पृथ्वी पर आए हैं। वही तुम सुदेव शर्मा इस समय दृढ़धन्वा नाम से प्रसिद्ध पृथ्वी के राजा हुए। पुरुषोत्तम मास के सेवन से समस्त सिद्धियों के भोक्ता हुए। हे राजन, ये जो आपकी स्त्री है, ये आपकी पूर्व जन्म की पतिव्रता पत्नी गौतमी ही आपकी इस जन्म में पटरानी हुई। हे भूपाल, जो आपने मुझसे पूछा था सो मैंने सब कह दिया। शुक पक्षी तो पूर्व जन्म में जो पुत्र शुकदेव नाम से प्रसिद्ध थे और हरि भगवान ने जिन्हें जिलाया था, वह बारह हजार वर्ष तक आयु भोग कर वैकुंठ को गए। वहां वन के तालाब के समीप पट वृक्ष पर बैठकर पूर्व जन्म के पिता तुमको आए हुए देखकर मेरे हितों के उपदेश करने वाले प्रत्यक्ष मेरे देवत विषय रूप सर्प से दूषित संसार सागर में मग्न, इस प्रकार पिता को देखकर और अत्यंत कृपा से युक्त होकर वह शुक पक्षी विचार करने लगा कि यदि मैं इस समय राजा को ज्ञान का उपदेश नहीं करता हूँ तो मेरा बंधन होता है। जो पुत्र अपने पिता की पुण्य नाम नरक से रक्षा करता है वही पुत्र है। आज मेरा यह श्रुति के अर्थ का ज्ञान भी वृथा हो जाएगा, इसीलिए अपने पूर्व जन्म के पिता का उपकार करूंगा। हे राजेंद्र धनवा, इस तरह निश्चय करके वह शुक पक्षी वचन कहने लगा। हे पाप रहित राजन, जो आपने पूछा था मैंने आपको सब बता दिया। अब इसके बाद पाप नाशनी सरयू नदी को जाऊंगा। श्री नारायण बोले, इस प्रकार बहुत समय तक उस प्रसिद्ध यशस्वी राजा दृढ़धन्वा के पूर्व जन्म का चरित्र कहकर जाते हुए वाल्मीकि मुनि की प्रार्थना कर असंख्य पुण्यवान राजाओं के राजा वाल्मीकि मुनि को नमस्कार करते हुए कुछ बोला। राजा ने क्या कहा, अगले अध्याय की कथा में जानेंगे। उन्नीसवें अध्याय की कथा यहाँ समाप्त होती है। हरे कृष्णा, राधे राधे।